दोस्तों घर में होने वाली छोटी छोटी बातों में कई संकेत छुपे होते हैं इन संकेतों को अगर समझ लिया जाए तो हम जान सकते हैं कि भविश्य में आने वाला समय कैसा होगा और पदिशानियों से बच सकते हैं जोतिश के अनुसार जब दरिदृता बढ़ने की संभावना होती है तो घर में छोटी छोटी बाते इशारा करती है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गरीबी बढ़ने वाले कौन-कौन से संकेत आपको मिल सकते हैं अगर घर में कोई मुसीबत आने वाली है तो इसका असर सबसे पहले घर में लगे तुलसी के पौधे पर होता है तुलसी का पौधा बिल्कुल सूख जाता है जिसे घर में मुसीबत दरिदृता आने का संकेत माना जाता है दोस्तो कौन है जो भगवान की कृपा ना प्राप्त करना चाहता हूँ अगर आप भी भुलेनात की असीम कृपा प्राप्त करना चाहते हैं तो कमेंस में जरूर लिखे हर हर महादेव ताकि भगवान के दर्बार में आपकी हाजरी जरूर लग जाए दोस्तों, भलेनात के लिए एक लाइक तो जरूर बनता है खाने पीने के नमकीन पदार्थों में काली जीटियों का पड़ जाना आपके आने वाले बुरे समय की और इशारा करता है अगर आपके घर में लगे पेड़ पौधों की पतियां सूखने लगे तो उसे तुरंत आप कटवा ले घर में लगे पेड़ पौधे हमेशा हरे भरे होने चाहिए घर में पेड़ पौधों की पतियां सूखनी नहीं चाहिए वरना बुद्ध ग्रह खराब होता है और इससे आपके उपर कर्ज बढ़ता है पेड़ पौधों को रोजाना पानी जरूर दे सूखने ना दे घर में जाड़ू लक्ष्मी जी का सूचक है क्योंकि ये दरिद्रता को घर से बाहर निकालता है इससे घर में सुख समरिध्धी वधन दौलत आती है जाड़ू के उपर पाउं नहीं रखना चाहिए इससे लक्ष्मी का निरादर होता है घर का कोई छोटा बच्चा अचानक घर में जाड़ू लगाने लगे तो उसे घर में किसी अनचाहे मेहमान के आने का संकेत समझना चाहिए सूर्य अस्त के बाद घर में जाड़ू नहीं लगाना चाहिए क्योंकि व्यक्ति के दुर्भाग्य को निमंतरन देता है नाश्ता करने से पहले ही जाड़ू जरूर लगा ले ये शुब रहता है उल्टा जाड़ू करके रखना अप्शगुन माना जाता है जाड़ू को हमेशा लेटा करके रखना चाहिए जाड़ू को खड़ा करके रखने से घर में कलहय भड़ता है और घर में दरिद्विता का गरीबी का वास होता है अंधेरा होने के बाद आपको जाड़ू लगाने से बचना चाहिए इससे मातालक्ष्मी नाराज होती है घर का कोई सदस्य बाहर जाए तो तुरंत उसके जाने के बाद जाडू नहीं लगाना चाहिए कुछ देर के बाद आप जाडू लगाए वो भी भगवान से प्राथना करने के बाद जाडू को आपको छुपा करके रखना चाहिए किसी की नजर इस पर नहीं पढ़नी चाहिए जिस प्रकार धन को छुपा करके रखा जाता है उसी प्रकार जाडू को भी घर में आने जाने वालों की नजरों से आपको दूर रखना चाहिए वास्तो विज्ञान के दुसार जो लोग जाड़ू के लिए एक स्थान बनाने के बज़ाए कहीं पर भी जाड़ू ऐसे ही रख देते हैं उनके घर में आर्थिक तंगी का उन्हें सामना करना पड़ता है इससे खर्च बढ़ता है आर्थिक परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है गाएं या अन्या किसी भी जानवरों को जाडू से मार करके नहीं भगाना चाहिए इससे महालक्षमी आपके घर से रुष्ट होकर चली जाती है नाराज होकर के चली जाती है जिन घरों में दूद उबल कर गिता है वहाँ पर अचानक पैसों का खर्च बढ़ जाता है घर के लोग बिमार रहने लगते हैं और घरेलू जीवन में दूरियां आने की संभाव ना बढ़ती है इसलिए अगली बार से इस बात का जरूर ध्यान रखे बहुत से लोगों का कहना है कि दूद उबल कर गिरना शुब होता है तो मैं उन्हें बता दूँ कि अगर रोजाना आपके घर में दूद उबल कर गिता है रोज नर्रा की जिंदगी में तो ये शुब नहीं है रोज रोज ऐसा नहीं होना चाहिए आपको इस बात का खयाल रखना चाहिए अगर आप किसी काम से घर से बाहर जाएं और वापिस आते ही आपको दर्वाजे पर सबसे पहले चिपकली के दर्शन हो जाएं तो इसका मतलब है कि आपका बुरा समय बहुत ही जल्दी शुरू होने वाला है ऐसे में आपको पहली ही सभल जाना चाहिए और बुरे वक्त में हिम्मत से काम लेने के लिए तयार हो जाना चाहिए इस बात का ध्यान रखें दोस्तों के वक्त कभी भी एकसा नहीं रहता है बुरा वक्त भी निकल जाएगा जरूरत है सर्थ हिम्मत से काम लेनी की दोस्तों घर में चिपकली दिखना वैसे तो शुब संकेत होता है लेकिन अगर आपने नया घर लिया है और उसमें चिपकली मरी हुई मिल जाए तो घर में प्रवेश से पहले आपको पूजा हवन आदी करवा लेना चाहिए अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो उस घर में रहने वाले व्यक्ति की तरक्की नहीं हो पाती है और बुरा समय हमेशा उस व्यक्ति पर हावी बना रहता है अगर जाने अन जाने में चिपकली आपके शरीर के अंगों पर गिरती है तो ये भी आने वाले समय का सूचक है जैसे अगर छिपकली आपके माथे पर गिरें तो आपके लिए खुशियों का संकेत लेकर आती है और जल्द ही आपको धन का लाब होने वाला होता है लेकिन वहीं अगर छिपकली आपके सर पर या बालों पर गिरती है तो आप सतर्क हो क्योंकि इसका मतलब है कि आपके जीवन में भारी संकट आने वाला है या फिर आपकी मृत्यू नजदीक है इसी तरह सो आख का फड़कना भी आपको आने वाले समय के बारे में संकेत देता है महिलाओं की बाई आख फड़कने का मतलब है आपके जीवन में कुछ अच्छा हो ये शुब संकेत का इशारा करता है, अगर बाई आख याने के लेफ्ट आख चारों दिशाओं में पड़कती है तो इसका मतलब है कि आपके शादी के योग जल्द ही आने वाले हैं, महिलाओं की दाई आख याने राइट आख पड़कने का मतलब है अशुब हुना, दाई आ लिख्ट प समय कब मिल सकते हैं crafts अगर कवया किसी स्तुरीच के सर्पर आकर B ход जाये । उस पतिई पर कोई बड़ी मुसीबत आने वाली है अगर किसी व्यक्ती के घर पर या उसकी छट पर अचानक बहुत सारे कववे आकर शोर मचाने लगे तो ये उस घर के मालिक पर आने वाले किसी बड़े संकट या बहुत सी समस्याओं के आने का संकेत है दोस्तों घर में पड़े हुए काच या चीनी मिट्टी के बरतन बार बार तड़क कर टूट जाते हैं तो ये भी दरिद्रता की और इशारा करते हैं तो दोस्तों आपको इवीडियो कैसा लगा हमें कमेंस में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद दोस्तों आपका दिन शुब रहे हर हर महादेव जय भूले नात